दोस्तों, जो लोग बकरी पालन में सफल होते हैं उनके पीछे आप देखेंगे तो पाएंगे कि तीन चीज़ जो है काफ़ी संजीदगी से उन्होंने उसको किया है, उसको जिया है। क्या क्या? तो बकरी पालन का क्या प्रोसेस होता है, यानी प्रोसेस, बकरी पालन में इनकम कैसे होगा यानी इनकम, और बकरी पालन में कैसे मैनेजमेंट करेंगे यानी मैनेजमेंट। यानी अगर बात करें तो बकरी पालन के तीन मूल मंत्र प्रोसेस, इनकम और मैनेजमेंट। अगर इन तीन चीज़ों को अगर आप समझ गए तो बकरी पालन में आप भी एक दिन आने वाले समय में शहंशाह होंगे और बकरी पालन व्यवसाय से एक अच्छी कमाई आप अपने जीवन में करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशुतोष और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो बकरी पालन पर आधारित रहने वाली है और बकरी पालन में तीन मूल मंत्र पे हम जिक्र करेंगे, चर्चा करेंगे। और अभी जिस युवा से मैं मिलने वाला हूँ उनकी उम्र जो है काफ़ी कम है और नौकरी के साथ साथ बकरी पालन कर रहे हैं। यानी समझ सकते हैं कि बकरी पालन का क्या क्रेज है। दिन भर नौकरी करते हैं और सुबह शाम जो है फार्म का मैनेजमेंट देखते हैं। पालन से कैसे कमाई की जाए आप उनसे आगे वीडियो में सीख सकते हैं। हम जानकारी आज बकरी पालन से संबंधित आपको आगे मिलने वाली वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आखिरी तक देखिएगा। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सर, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है।
आपका भी स्वागत है Ashutosh ji, DR agro goat farm में इतना दूर से आने के लिए आपका शुक्रिया।
सबसे पहले अपना परिचय और फार्म का पूरा एड्रेस हमारे व्यूअर्स को बताइए।
मेरा नाम रिजवान अंसारी है। हम और दानिश दोनों भाई मिलके ये DR agro goat farm चलाते हैं। ये हमारा फार्म का लोकेशन धनबाद है। धनबाद में महोदा एक जगह है, वहाँ पे हमारा फार्म है।
जॉन भाई, आज हम बात करेंगे बकरी पालन में तीन चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, यानी बकरी पालन का अगर मूल मंत्र कहा जाए तो प्रोसेस, इनकम और मैनेजमेंट। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोसेस, यानी बकरी पालन का क्या प्रोसेस है, कैसे कि बकरी पालन में क्या प्रोसेस है, कैसे करें कि बकरी पालन में कमाई की जा सकती है।
देखिए आशुतोष जी, पहले तो आपको पहले अपना माइंडसेट बनाना है कि हमें बकरी पालन करना है और क्यों करना है और उस पर हम कितना टाइम दे सकते हैं, क्या है, ये सब चीज़ आपको माइंड मेकअप करना है पहले। उसके बाद आपको दूसरा काम है कि आपको बकरी का रख रखाव के लिए जगह का चुनाव करना है कि मेरे पास शेड का क्या व्यवस्था है, चारा का क्या व्यवस्था है, ये सब चीज़ हो गया। तीसरा और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ब्रीड का सिलेक्शन, कौन सा ब्रीड पे आप काम करना चाहते हैं और कौन सा ब्रीड हमारे झारखंड बिहार के लिए सूटेबल है। तो मेरे हिसाब से हम लोग अपना जो आप देख रहे हैं मेरे पीछे, हम लोग ब्लैक बंगाल क्रॉस पे अभी ज़्यादा काम कर रहे हैं। ये बहुत अच्छा रिजल्ट, सब तरह से ये जानवर परफेक्ट है हमारे लिए, झारखंड बिहार के लिए।
रिजवान भाई, जैसे बात करें कि ये जो काली बकरी है जो कि ब्लैक बंगाल का क्रॉस हम इसको कह सकते हैं और काफ़ी अच्छे फ्रेम में है, तो क्या क्या खासियत है हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए, ये बकरी की दो तीन खासियत है। पहला तो इम्यूनिटी पावर बहुत अच्छा है, झारखंड बिहार में सूटेबल है, 2 बच्चे देती है, दूध 1 से 1.5 लीटर दूध है, और ये अपने बजट पे भी आ जाती है। सब तरह से ये बकरी हमारे लिए सूटेबल है।
यानी कहा जाए कि जैसे ब्लैक बंगाल तो हमारे लिए सबसे अच्छी है, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं दूध की कमी मानी जाती है, जिसके कारण बच्चों की मोर्टेलिटी हो जाती है। तो उसमें ब्लैक बंगाल से भी ये उन्नत नस्ल एक तरह से कह सकते हैं, ताकि जो दूध की कमी है वो भी दूर हो जाएगी और बच्चों की मोर्टेलिटी भी नहीं होगी,
देखिए आशुतोष जी, जो हमारा देसी ब्लैक बंगाल है वो साइज में भी छोटा है, दूध की कमी है। आप देखते हैं वो बच्चे देती है मगर दूध की कमी के चलते बच्चों को ग्रोथ नहीं होता है, मोर्टेलिटी थोड़ा होता है। वो चीज़ ये क्रॉस बकरी में वो चीज़ का प्रॉब्लम नहीं है। 1 से 1.5 लीटर दूध है, बच्चे का भी ग्रोथ अच्छा है और ये साल में 2 बार बच्चा देती है, तो बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका।
वो दूर हो गया।
आप बकरी का फ्रेम देखिए, हाइट देखिए, अडर देखिए, सब चीज़ देखिए। आप वीडियो में दिखाइएगा दर्शकों की क्या है ये चीज़।
और कहा जाए तो कम से कम तो दूध देती है, कभी कभी 3-3 बच्चे भी देती है।
हाँ, ये हमारे यहाँ पे 3 बच्चे भी होती है। हम आपको वीडियो में दिखाएंगे कि 3 बच्चा भी मेरे यहाँ पे दी है बकरी। 2 तो कॉमन है, 2 तो देती ही देती है।
अब बात करते हैं रिजवान भाई की, जैसे लोग बकरी पालन करते हैं तो आज बहुत सरदर्द बना हुआ फीड कॉस्ट, बहुत सारे लोग जो है चिल्लम चिल्ला करते रहते हैं कि कोई कहते हैं 20 रुपये 25 रुपये ऐसे खर्चा जा रहा है। तो बकरी पालन में कैसे कम खर्च में बकरी पालन करें वो बताइए।
देखिए, अगर आपके पास जगह है तो आप नेपियर घास का व्यवस्था कीजिए। अगर अब ऐसा बहुत जन ऐसा है कि ज़मीन का भी थोड़ा क्राइसिस है, तो उनके लिए ये बकरी कुटी पे, जो धान वाला कुटी होता है उस पर भी ये खाती है, उसको भी खाती है।
हाँ हाँ हाँ,
हाँ, पैरा कुटी होता है उसको हल्का चोकर मिला के दीजिए, आराम से ये बकरी खाती है।
जो पैराकुटी होता है,
तो कॉस्टिंग, फीडिंग कॉस्ट इस बकरी में बहुत कम है। फीड का बहुत, मतलब अगर चराई का जगह है तो कॉस्ट एकदम जीरो आ जाएगा। इसका ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा दाना देना है कि कॉस्ट भागेगा, ये फीडिंग पे आराम से रहती है, मतलब ये चराई पे। तो जी अभी क्या है, नेपियर घास आप लगा सकते हैं, 2-3 कट्ठा पे नेपियर घास लगा दिए तो उसका लाइफ भी 7-8 साल रहता है घास का। उसको आप एक टाइम हरा चारा दे, एक टाइम आप स्टॉल फीडिंग पे रख सकते हैं, एक टाइम हरा चारा आराम से दे सकते हैं, तो
एक टाइम सूखा चारा एक टाइम हरा चारा, तो ऐसे अगर करेंगे तो फीड कॉस्ट जो है कम हो जाएगा।
फीड कॉस्ट आपका लगभग आधा हो जाएगा। इसमें फीड कॉस्ट आधा हो जाएगा, कॉस्ट अपना बचेगा हम लोग का।
अब बात करते हैं रिजवान भाई की, जैसे अब बात हो गई बकरी पालन में क्या प्रोसेस होना चाहिए, क्या फीडिंग मैनेजमेंट होना चाहिए, इस पे बात हो गई। बात आती है कि बकरी पालन में कैसे कमाई करें यानी इनकम, तो बकरी पालन में इनकम कैसे करें वो बताइए।
देखिए आशुतोष जी, बकरी पालन में इनकम तो देखिए, पहला इनकम तो हम लोग को बच्चा के जरिए ही होगा।
बिल्कुल
तो हम लोग को बच्चा मिले और बच्चा बचे और बच्चा का ग्रोथ अच्छा हो, तो इस नस्ल पे बकरा बच्चा मिलता भी है, 2 बच्चा साल में 4 बच्चा, दूध भी अच्छा है तो बच्चा का ग्रोथ भी अच्छा होता है।
बचे।
तो आप अगर 10 बकरी रखते हैं तो 40 बच्चा, 40 अभी छोड़िए, 5 मोर्टेलिटी हटा दीजिए, 5 और अदर ये में रखे तो 30 बच्चा आपको साल में मिलना ही मिलना है। तो 30 बच्चे का आप कॉस्ट निकाल सकते हैं 7 से 8 हज़ार रुपया, 9 हज़ार रुपया एक एक बच्चा अगर बिका तो 2-2.5 लाख रुपया आराम से साल में 10 बकरी से हमको कमाया जा सकता है। ये
तो दोस्तों एक मोटा मोटी जो इनकम का कैसे आप कर सकते हैं वो सर ने समझा दिया। और टोटल जो टोटल व्यवस्था होती है बकरी पालन की दोस्तों, आप पर निर्भर करता है कि कैसे आप उसका टोटल जो है रख रखाव कैसे करते हैं, क्या खिलाने पिलाने की आपके पास व्यवस्था है। अगर ये सब सही रहेगा तो आराम से इस तरह की जो आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि ये सामने जो आप देख रहे हैं कितने, ये 10 दिन में देगी,
10 दिन में बच्चा देने वाली है ये बकरी, 10 दिन 12 दिन में बच्चा दे दी। इसके देखिए थन उतर चुका है, अडर साइज आप देखिए, थन का साइज देखिए, अब थन का साइज देख के पता लगा सकते हैं कि इसमें दूध कितना है, ये क्या दूध देगी, 1.5 लीटर दूध देगी।
आर्डर वगैरह भी आप देख सकते हैं। बिल्कुल आराम से 1.5 लीटर दूध देगी। तो इस तरह का दोस्तों, इस तरह का जो है बकरी अगर आप रखेंगे तो कम से कम 2-2 बच्चे तो मिलेंगे ही, 3 बच्चे भी मिलेंगे और बच्चों की मोर्टेलिटी नहीं होगा, जैसा कि रिजवान भाई ने बताया। एक बकरी यहाँ भी है, आप देख सकते हैं, इसके अडर वगैरह को देख सकते हैं, इसके हाइट को देख सकते हैं, इसके लेंथ को देख सकते हैं और इसके जो है पेट का साइज भी देख सकते हैं। तो पेट के साइज से आपको आइडिया लगेगा कम से कम 2-3 बच्चे तो ये देगी। देसी बकरी अगर आपके फार्म में होगी तो कहीं ना कहीं तो आपको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी, परेशानी नहीं होगी। और देसी बकरियों का दोस्तों एक फ़ायदा ये होता है, जैसा कि सर ने भी बताया, कि इम्यूनिटी सिस्टम इनका काफ़ी मजबूत होता है। इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत होने के कारण तो सर्वाइवल रेट भी इनका सही होता है और मल्टी किडिंग होती है, एक बार में 2-2 3-3 बच्चे देती है, साल में आपको 2 बार बच्चे भी मिल जाते हैं। तो ये सब फ़ायदा होता है इस तरह की देसी बकरी से।
इसका फ्रेम देखिए, ये बकरी देखिए, ये शानदार बकरी है, ये ब्लैक बंगाल क्रॉस है, चमक शाइनिंग भी देखिए इस बकरी का।
बिल्कुल, और एकदम चमक भी रही है। और सबसे बड़ी बात कि हाइट लेंथ भी जो है आप देख सकते हैं,
हाँ, हाइट लेंथ सब कुछ है। कान छोटा है, हम लोग बिहार झारखंड के हिसाब से, हाँ छोटा कान है, मगर हाइट लेंथ दूध ये तीनों चीज़ इसमें है।
जैसा होता है वैसा ही है।
तो ताकि ये जिस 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 किसान को भी हम लोग दिए हैं इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। अभी आशुतोष जी इस बार तो नहीं, अगर कभी और विजिट हुआ तो हम किसान का भी रिव्यू आपको दिखाएंगे, लेके चलेंगे उनके फार्म पे।
बिल्कुल बिल्कुल। तो वहाँ सही जानकारी मिलेगी कि हाँ क्या है।
हाँ, जहाँ जहाँ माल दिए हैं हम लोग, जहाँ जहाँ मेरे यहाँ से जो लेके गया है उसका रिव्यू भी आप करिएगा तो आपको भी समझ में आएगा, आप व्यूअर्स को दिखाइएगा कि इसका रिजल्ट क्या है।
बिल्कुल
तो नेक्स्ट टाइम वो हम लोग प्लान करेंगे कि आपको लेके चलेंगे 2-3 किसान के पास हम लोग।
बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों, तो आगे आने वाले समय में आपको इसका जो रियल टाइम जो फार्मर फार्मिंग कर रहे हैं वहाँ से आपको देखने को मिलेगा क्या है, और तब आप भी समझेंगे कि हाँ क्या इसका रिजल्ट है। तो
आशुतोष जी और एक ये चीज़ है, इसका मैं बच्चा दिखाना चाहता हूँ जो ब्रीडर अभी है मेरे पास, तो वो आप थोड़ा सा दिखा दीजिए किसान को।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो दोस्तों अभी जो फार्म में जो है एक दिन पहले का जो बच्चा आया है, पहले ये जो दो बच्चे आए हैं आप देख सकते हैं।
वो बच्चा भी दिखा देंगे, ये दो बच्चे हैं।
एक बार थोड़ा सा रिजवान भाई इसको दिखाइए सामने से उठाकर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये एक दिन पहले का बच्चा है ना, और
एक दिन पहले का बच्चा है, एक दिन पहले का बच्चा है। देखिए दो बच्चा दी है एक बकरी।
आप देख सकते हैं कि कितना हाइट अभी ही है।
हाँ, अभी दोनों का वेट लगभग किलो, अभी हमने वेट किया है अभी थोड़ा देर पहले, 2.5-2.5 किलो का बच्चा है ये।
तो दोस्तों आप समझ सकते हैं, और इसका हाइट लेंथ भी देख के आप समझ सकते हैं कि बच्चे कैसे हैं। तो ये जो देसी बकरी है उसका यही कमाल है। अगर ब्रीडर, थोड़ा सा ब्रीडर कौन सा है रिजवान भाई वो दिखाइए।
ये बच्चा इसी देसी नस्ल का ही बच्चा है।
इसी का है ना,
हाँ, इसी का देखिए अभी 40 किलो बॉडी वेट है। ये देखिए ये अदंत बच्चा है, अभी अदंत बच्चा है, ये इसी का बच्चा है, यही क्रॉस बकरी का ही बच्चा है।
अदांत है। दोस्तों आप सामने से देख सकते हैं।
ये अभी अदंत में 40 किलो है।
और अभी इसका भी ग्रोथ आप समझ सकते हैं अदांत है तो
अभी दो दांत जाते जाते ये 50-55 किलो का बच्चा होगा तैयार।
हो जाएगा, इसी का है ना।
ये इसी बकरी का बच्चा है, ऐसा नहीं है कि ये कोई दूसरा नस्ल है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं, एक बार करीब से मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि आप देखिए कि ये अदंत है, अभी आने वाले समय में एक आध साल में इसका ग्रोथ कितना होगा और अभी हाइट ये काफ़ी ये लेगा। जो भी विशेषज्ञ हैं, ये जो ऊपर आप इसके चिन्ह को देख रहे हैं, इससे समझा जाता है कि अगर वो धारी बना हुआ है तो आने वाले समय में इसका और ग्रोथ जो है इस ब्रीडर का होने वाला है। तो इस तरह की बकरी और इस तरह का अगर सर ब्रीडर लोग फार्म में रखें तो निसंदेह बकरी पालन में अच्छी कमाई कर सकते हैं।
देखिए ये बहुत कुछ डिपेंड ब्रीडर पे करता है, आपको भी मालूम है आशुतोष जी।
बिल्कुल।
तो ब्रीडर का अच्छा सिलेक्शन होना बहुत ज़रूरी है और ये ब्रीडर अच्छा है। अब इस तरह का और अच्छा ब्रीडर जैसे 45-50 किलो बॉडी वेट पे आप एक ब्रीडर रख सकते हैं अपने फार्म पे अच्छा रिजल्ट के लिए।
रिजवान भाई, हम तो लगता है 1.5-2 साल पहले आपके फार्म का वीडियो बनाए थे लगभग, जो हमारे उसके बाद जो नए व्यूअर्स हमसे जुड़े हैं उनको बताइए लगभग कब से आप बकरी पालन कर रहे हैं?
देखिए हम लोग का तो ये छठा साल चल रहा है, 5 साल कंप्लीट हो गए, छठा साल में हम लोग हैं अभी, 6 साल से हम लोग ये बकरी लाइन पे हैं, हम लोग Bakri Farm कर रहे हैं।
6 साल हो गए। रिजवान भाई ये बताइए, जो लोग अगर मान लीजिए, ये तो हम धनबाद से इस वीडियो को बना रहे हैं, लेकिन पूरे इंडिया से लोग इस वीडियो को देख रहे हैं और बहुत सारे ऐसे भाई हैं जो कि गल्फ कंट्री से भी देख रहे हैं, तो मान लीजिए आपके फार्म में आना चाहें तो कैसे धनबाद से आ सकते हैं, रेलवे स्टेशन से, वो बताइए।
देखिए रेलवे धनबाद रेलवे स्टेशन से हमारा 17-18 किलोमीटर है महोदा में, महोदा बस्ती में हमारा फार्म है। एक्चुअल में देखिए हमारे यहाँ आने का बहुत सुविधा इसलिए है कि धनबाद और बोकारो के बीच का लोकेशन, अगर आप धनबाद साइड से भी आते हैं और बोकारो साइड से भी, दोनों से ऑलमोस्ट लगभग सेम है, 17-18 किलो 19 किलोमीटर यहाँ हमारे यहाँ पे बीच का लोकेशन है।
अच्छा, बोकारो से भी आ सकते हैं।
महोदा एक जगह है, महोदा में आना है और आके हमें फ़ोन कीजिए, कॉल कीजिए, गूगल मैप में आप सर्च कीजिए तो रियल टाइम लोकेशन भी डाला हुआ है फार्म का।
बिल्कुल, तो आपकी सहूलियत के लिए दोस्तों मैं रिजवान भाई का नंबर भी दे दिया हूँ। और जैसा कि सर ने बताया कि धनबाद ही नहीं, अगर बोकारो से भी आना चाहते हैं तो धनबाद और बोकारो के बीच में ये महुदा बस्ती पड़ती है।
हाँ, महोदा धनबाद बोकारो का बीच का लोकेशन है ये।
अब रिजवान भाई बात करते हैं कि जो मैनेजमेंट होता है बकरी पालन में, Goat Farming में मैनेजमेंट, तो वो कैसे करें, कैसा मैनेजमेंट होना चाहिए वो बताइए।
देखिए मैनेजमेंट के लिए पहला है कि रख रखाव, रखने का जगह मेरा साफ़ सुथरा होना चाहिए। अभी बारिश का टाइम है, बारिश का टाइम में और रख रखाव ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि मक्खी, बहुत सारे कीटनाशक ये सब सब कुछ मिलता है, तो साफ़ सफाई का बहुत ध्यान है।
ध्यान से,
बरसात में साफ़ सफाई का ध्यान रखना पड़ेगा आपको। फिर खाने पीने का टाइम मैनेजमेंट और ये सब सब कुछ आपको देखना पड़ेगा।
और ख़ास करके जो है नमी से बचाना है।
नमी से बचाना है, बरसात का टाइम है, थोड़ा बारिश से भी बचाना है, नया घास से भी कभी कभी प्रॉब्लम होता है बारिश में, ये सब चीज़ थोड़ा ध्यान रखना है।
अब बताइए कि जो आप तो काफ़ी अनुभवी हैं, मान लीजिए जो नए नए बकरी पालक आते हैं इस फील्ड में और अभी बकरी पालन की, अभी आने वाले समय में बकरी पालन की शुरुआत करना चाहते हैं, तो वो लोग मार्केटिंग बकरी पालन में कैसे करें वो बताइए।
देखिए आशुतोष जी, मार्केटिंग अगर आपके पास माल अच्छा है तो मार्केटिंग आदमी आपको जंगल से भी खोज के निकाल लेगा, आपके पास अगर माल अच्छा है तो मार्केटिंग तो ज़रूरी है, मगर मार्केटिंग हो जाएगा, आपको 10 आदमी जानेगा कैसे कैसे, आपके पास अच्छा माल है तो आदमी आपके पास ज़रूर पहुंचेगा, खुद ब खुद पहुंचेगा और माल लेके जाएगा।
बिल्कुल, हाँ, खुद ब खुद पहुंच जाएगा। अगर अच्छे ब्रीड आपके पास रहेंगे, अच्छे हाइट की बकरियां रहेंगी, अच्छे हाइट के जानवर रहेंगे, अच्छे लेंथ के जानवर रहेंगे, तो खुद ब खुद लोग पता करते पहुंच ही जाते हैं।
ज़रूर ज़रूर ज़रूर, एकदम मेरा ही आप फार्म का लोकेशन देखिए, कोई मेन रोड पे मेरा लोकेशन नहीं है, बहुत अंदर है, गांव पे है, 4 किलोमीटर अंदर है, मगर आदमी कहाँ कहाँ से आ रहे हैं आप भी देखते हैं कि आदमी को, हाँ, जहाँ माल अच्छा मिलेगा आदमी आपके यहाँ पहुँचेगा, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है।
मेन रोड से 4 किलोमीटर अंदर इंडिया के अलग अलग जगहों से। बिल्कुल दोस्तों, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ रिजवान भाई ने बताई कि अगर आपके पास अच्छी क्वालिटी के जानवर हैं तो पूरे इंडिया से जो है लोग आपको खोजते खोजते पहुंच जाएंगे। सर अब बात करते हैं कि जैसे एक दो जानवर बकरी पालन करते हैं, एक दो जानवर पालते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन जब समूह में बकरी पालन करते हैं तो रोग बीमारी का खतरा बना रहता है, तो क्या वैक्सीनेशन वगैरह का क्या शेड्यूल होना चाहिए वो बताइए।
देखिए, वैक्सीनेशन तो बहुत ज़रूरी है। वैक्सीन आप अब ग्रुप में रखिएगा तो ग्रुप में थोड़ा सा बीमारी जल्दी फैलता है, तो उसके लिए आप वैक्सीनेटेड जानवर पूरा होना चाहिए। बिना वैक्सीनेटेड जानवर आप बीच में घुसाइएगा उसमें तो उसमें बाकी बकरी भी आपका डिस्टर्ब हो जाता है। इसलिए जो भी लेना है वैक्सीनेटेड जानवर लेना है और टाइम टू टाइम शेड्यूल के हिसाब से वैक्सीनेशन भी आगे करते रहना है इसको। ठीक है आशुतोष जी, वैक्सीनेशन से पहले तो डिवार्मिंग है, पहले डिवार्मिंग करना है। डिवार्मिंग करने के बाद जो उसका पेट में जो भी तरह का कृमि है कुछ है वो ख़त्म हो जाता है, और उसके बाद आप वैक्सीनेशन करें। आप कृमि ख़त्म होने के बाद क्या है कि उसका जो भी खाना खाएगा उसका शरीर पे लगता है, तो इसलिए डिवार्मिंग पहला ज़रूरी है।
बिल्कुल
डिवार्मिंग कीजिए, फिर वैक्सीनेशन का शेड्यूल आप फॉलो कीजिए।
दोस्तों, बहुत सारे लोग जो हैं वो कमेंट करते हैं कि सर हम जानवरों को बहुत खिला रहे हैं और उनका ग्रोथ नहीं हो रहा है, तो उसका एक कारण ये भी होता है कि आप समय समय पे जो है बकरियों को जो है डिवॉर्मिंग नहीं करते हैं। डिवॉर्मिंग भी आपको करना है तो अलग अलग, हर बार अलग अलग आपको अलग अलग सॉल्ट से करना होता है, क्योंकि आप सेम सॉल्ट से भी करेंगे तो फिर वो इफेक्टिव नहीं होता है। तो अलग अलग सॉल्ट से समय समय पर 3-3 महीने पर आप डिवॉर्मिंग करें, जैसा कि सर ने बताया, और उसके बाद वैक्सीनेशन से पहले डिवॉर्मिंग ज़रूर कर लें। सर अंत में जो लोग आपको देख रहे हैं, जैसा कि मैंने बताया कि इंडिया के अलग अलग कोनों से देख रहे हैं और बहुत सारे ऐसे हमारे भाई हैं जो प्रवासी भारतीय हैं, गल्फ कंट्री से आपको देख रहे हैं, और उनके भी कहीं ना कहीं आगे भविष्य में योजना है कि परिवार के साथ रहें और जीविकोपार्जन के लिए बकरी पालन करें, तो उन सभी को बकरी पालन से संबंधित एक मैसेज दे दीजिए।
देखिए, बकरी पालन एक अच्छा व्यवसाय है, क्योंकि हम 6 साल से कर रहे हैं, तो हम ये चीज़ को देख रहे हैं कि क्या इससे हमें प्रॉफिट है, लॉस है। तो प्रॉफिट है तभी हम आज 6 साल तक टिके, वरना हम अभी बंद करके बोरिया बिस्तर बंद करके घर में होते।
बिल्कुल कर रहे हुए हैं। बिल्कुल
और ये देखिए, आप भी जान रहे हैं आशुतोष जी कि बिहार, झारखंड, बंगाल में हम लोग को मीट जो होता है नॉनवेज के ज़्यादा शौकीन होते हैं, तो ये मीट का मार्केट कभी कम नहीं होने वाला है, मार्केट बढ़ता ही जा रहा है और आबादी बढ़ रहा है, पॉपुलेशन बढ़ रहा है, तो ये मार्केट बढ़ता जा रहा है।
बिल्कुल, आने वाले समय में और बढ़ेगा।
तो इसलिए बकरी पालन बहुत अच्छा व्यवसाय है। आदमी बहुत आदमी नया नया आदमी रोज़ जुड़ रहे हैं इसमें फ्यूचर बहुत अच्छा है। बकरी पालन में कमाई भी है, आप इससे जुड़े, अच्छे से करें, प्रॉपर ट्रेनिंग लेके करें, जानकारी ले लें, एक्सपीरियंस करें, थोड़ा कम माल से शुरू करें, और तो इसमें ये अच्छा व्यवसाय है।
बहुत बहुत धन्यवाद रिजवान भाई जानकारी देने के लिए और समय देने के लिए।
Thank you Ashutosh ji, आप वहाँ से चल के आए, इसके लिए शुक्रिया।
दोस्तों ये हैं रिजवान भाई और DR agro goat farm Dhanbad के अंदर सर का फार्म है। आपकी सहूलियत के लिए मैंने सर का नंबर दे दिया है, हो सकता है मैं कुछ प्रश्न पूछने से मैं रह गया हूँ तो आप अपने डाउट को कॉल करके दूर कर सकते हैं। और अगर नियर बाई एरिया में है तो आप फार्म विजिट करके भी सर से मिलकर और चीज़ों को और अच्छे तरीके से जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों आशा ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी, अगर पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.